हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल क्रैक इट पे। दोस्तों, आज के हम वीडियो में nd grade 2013 के पेपर में SCIENCE विषय के 20 प्रश्न शिक्षण विधियों के सोल्व करेंगे। तो आपके लिए ये इंपॉर्टेंट वीडियो है, वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगा कि अगर चैनल पर आप नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें और बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट जरूर करें। इसके अलावा दोस्तों, चैनल पर बहुत सारे वीडियो डाले गए हैं। जो लास्ट टाइम वैकेंसी थी हुई थी 2016 से लेकर 2020 तक, उनमें जो क्वेश्चन आए थे जैसे एच टेट, यूपी टेट, विभिन्न राज्यों की टेट की एग्जाम में साइकोलॉजी के जो प्रश्न आए थे वो आपको इस चैनल पर मिल जाएंगे। अलग अलग प्लेलिस्ट है वो बनी हुई है। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आप देख सकते हैं। एक बार चेक जरूर करें, बहुत ही शानदार प्रश्न है तो उनको भी आप जरूर देखें। अगर आपको पसंद है तो वीडियो पूरा देखें, वरना कोई ज़रूरत नहीं है टाइम वेस्ट करने की। दोस्तों आपका समय वो बहुत कीमती है, तो आपके काम की चीज़ है तभी आप देखें, वरना ना देखें। तो अब बिना किसी देरी के हम शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। वीडियो बहुत ही शानदार है दोस्तों, कुछ क्वेश्चन आपको नए मिलेंगे और कुछ क्वेश्चन है वो रिपीटेड है। तो दोस्तों ये है nd grade 2013 का SCIENCE विषय का पेपर। इसकी भी प्रिंट दोस्तों थोड़ी धुंधली है, आप देख सकते हैं। मैंने सेम पेपर है उससे ही मैं आपको प्रश्न करवाता हूँ, लेकिन यहाँ पर आप देख समझ सकते हैं पेपर की प्रिंट है वो थोड़ी हल्की है, लेकिन मैं आपको बोल बोल के बता रहा हूँ तो आप समझ जाएंगे आराम से। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वैज्ञानिक विधि का चरण नहीं है? प्रेक्षण, जिज्ञासा, वर्गीकरण और मापन। तो दोस्तों आप सबको पता होगा प्रेक्षण भी होता है, वर्गीकरण भी होता है, मापन भी होता है, लेकिन जिज्ञासा है वो कोई चरण नहीं है वैज्ञानिक विधि का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विज्ञान की अवधारणाओं के लिए सही नहीं है? विज्ञान में सदैव सत्य की खोज की जाती है। दोस्तों बिल्कुल सत्य कथन है। विज्ञान व्यक्ति के व्यवहार और दृष्टिकोण में विशेष प्रकार का परिवर्तन लाता है, तो ये भी सही है कथन। विज्ञान प्रक्रिया भी है और प्रक्रिया का परिणाम भी है। दोस्तों तीनों बातें एकदम सही है, लेकिन विज्ञान में अवधारणाएं स्थायी होती हैं, कभी बदलती नहीं है। दोस्तों ये बात बिल्कुल गलत है। आप सबको पता है कि आज जो चीज़ है हो सकता है उसके आगे आने वाले टाइम में और ज़्यादा प्रयोगों से उससे भी नई विकसित चीज़ है वो आ जाए तो पुराने वाली चीज़ है वो अपने आप कैंसिल हो जाएगी और नई चीज़ आ जाएगी। तो विज्ञान में अवधारणाएं स्थायी होती हैं, वे कभी नहीं बदलती, बिल्कुल ही गलत कथन है। विज्ञान में अवधारणाएं अस्थायी होती हैं और वो बदलती रहती हैं, समय के साथ उनमें परिवर्तन आता ही है। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, थर्बर व कोलेट के अनुसार विज्ञान शिक्षक को किस तरह कार्य करना चाहिए? अनुवादक, अनुदेशक, मध्यस्थ और प्रशिक्षक के रूप में। तो दोस्तों थर्बर और कोलेट के अनुसार विज्ञान शिक्षक को मध्यस्थ के रूप में कार्य करना चाहिए, मीडिएटर के रूप में। ऑप्शन नंबर 3 है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न, विज्ञान शिक्षण के उद्देश्यों पर तारादेवी सेमिनार किस वर्ष में आयोजित हुई थी? तारादेवी सेमिनार, तो दोस्तों आपसे एक फैक्ट है वो पूछा गया है, तारादेवी सेमिनार वो 1956 में आयोजित हुआ था। ऑप्शन नंबर 4 है वो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। दोनों प्रश्न मोस्ट ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोनों। आपको याद होना चाहिए कि तारादेवी सेमिनार वो 1956 में आयोजित हुआ था और थर्बर व कोलेट ने विज्ञान शिक्षक को मध्यस्थ की भूमिका में माना है। तो अब चलते हैं अगले प्रश्न पर।
135 नंबर, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अनुसार पाठ्यचर्या निर्माण के पाँच निदेशक सिद्धांतों में से एक है। ज्ञान को स्कूल के बाहरी जीवन से जोड़ना। तो दोस्तों बिल्कुल सही कथन है, पहला कथन ही बिल्कुल राइट है, ऑप्शन एक है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब पहला कथन आपके सामने सत्य आ गया तो आपको देखना है कि उपरोक्त सभी तो ऑप्शन में नहीं है, लेकिन यहाँ पर उपरोक्त सभी नहीं है तो यहाँ पर पहला ही राइट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। फिर चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर, 136 नंबर, राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी में यह कहा गया कि विज्ञान शिक्षा को शिक्षकों और विद्यार्थियों में सहन शक्ति विकसित करनी चाहिए, विद्यार्थियों को अच्छे अंक प्राप्त करने के लिए मेहनत करनी चाहिए। विज्ञान शिक्षा इस प्रकार की होनी चाहिए कि वह विद्यार्थियों को समस्या समाधान करने और निर्णय लेने योग्य बनाए और विज्ञान के विषयों में प्रायोगिक कार्य पर अधिक बल देना चाहिए। तो दोस्तों चारों कथन वैसे आपको सत्य लग रहे होंगे, पहला भी सही है, सहन शक्ति विकसित करना चाहिए, अच्छे अंक लाने के लिए भी मेहनत थोड़ा हम कम सही मान सकते हैं, लेकिन चारों कथन थोड़े थोड़े ठीक हैं सभी कथन। लेकिन सबसे सही कौन सा है राष्ट्रीय शिक्षा नीति उन्नीस सौ छियासी के अनुसार कि विज्ञान शिक्षा को इस प्रकार होनी चाहिए कि विद्यार्थियों में समस्या समाधान और निर्णय लेने के योग्य बनाए। ऑप्शन तीन है वो यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा, इसमें ही ये मतलब दोनों तीनों कथन वो इसमें शामिल हैं, तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर राइट हो जाएगा। फिर एक सौ सैंतीस नंबर क्वेश्चन, ब्लूम द्वारा प्रस्तुत शैक्षिक उद्देश्यों के वर्गीकरण को 2001 में किसने संशोधित किया? तो दोस्तों शैक्षिक उद्देश्यों के वर्गीकरण को अमेरिकी विद्वान एंडरसन ने संशोधित किया था। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फिर अगला प्रश्न, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 के अंतर्गत कितने केंद्र समूह गठित किए गए थे? 20, 21, 22 और 23। तो दोस्तों आप सबको पता होगा कि कितने केंद्र समूह थे। ऑप्शन तीन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। 21 समूह में एक समिति थी, ऑप्शन नंबर तीन is correct एक सौ अड़तीस में। फिर अगला प्रश्न, शिक्षण प्रक्रम के तीन अवयव हैं, विद्यार्थी पुस्तकें और परीक्षा, स्कूल शिक्षक और विद्यार्थी, पाठ्यचर्या विद्यार्थी और शिक्षक, शिक्षक स्कूल और कक्षा कक्ष। तो दोस्तों शिक्षण प्रक्रम के तीन अवयव रिपीटेड क्वेश्चन है, आप सबको पता भी होगा। ऑप्शन नंबर दो है वो करेक्ट हो जाएगा, पाठ्यचर्या विद्यार्थी और शिक्षक। तो ये थे दोस्तों आज के हमने नौ परसेंट कर लिए हैं, इसमें से लगभग छः या सात परसेंट रिपीटेड है। एक दो क्वेश्चन जरूर नए हैं, हो सकता है कि वो रीट 2021 में आ जाए, इसलिए आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक एक पर्सन का बहुत ज़्यादा महत्व रखने रहने वाला है दोस्तों इस वैकेंसी में, तो आप ये वीडियो लास्ट तक जरूर देखें। फिर अगला प्रश्न 140 नंबर, परियोजना कार्य के कुछ चरण यहाँ दिए जा रहे हैं, इसको मतलब सही क्रम में आपको सेट करना है। तो दोस्तों ये भी आप देख रहे हैं लगभग हर एग्जाम में परियोजना विधि तो आती ही आती है और इसके चरण वो सेट किए जाते हैं, चाहे आप रिट मतलब रिट नहीं सॉरी 2nd grade 18 में देख लें, 16 में देख लें और 13 में देख लें, लगभग हर एग्जाम में आपको एक ना एक विषय में ये प्रश्न जरूर देखने को मिला है, तो हो सकता है रिट में भी आ जाए। तो सबसे पहला चरण कौन सा होता है दोस्तों, आप सबको पता होगा। सबसे पहले पहले तो हम पढ़ लेते हैं कौन कौन से यहाँ पर पांच ही चरण दिए हैं, वैसे छह चरण होते हैं। रूपरेखा का निर्माण है, परियोजना का चुनाव है, मूल्यांकन है, परियोजना का क्रियान्वयन है और रिपोर्ट तैयार करना है। फिर इन चरणों का सही क्रम वो नीचे दे रखा है, आप देख सकते हैं। आपको 10 सेकंड का मैं टाइम दे रहा हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको आंसर वो बता दूंगा।
तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहला चरण कौन सा होता है? पहला चरण होता है परियोजना का चुनाव करना। तो सी है वो पहले नंबर पर आएगा, तो एक नंबर तो वैसे ही कैंसिल हो गया, तीन हो सकता है, दो हो सकता है और चार हो सकता है। इसके बाद दोस्तों हम क्या करते हैं, सबसे पहले परियोजना का चुनाव करते हैं, उसके बाद कहते हैं रूपरेखा का निर्माण करते हैं। तो पहला चरण होगा, फिर दो नंबर पर आएगा ये, सी के बाद आएगा ए, तो सी के बाद ए ही दे रखा है तीनों में। उसके बाद क्या करते हैं दोस्तों, उसके बाद करते हैं परियोजना का क्रियान्वयन, फिर आएगा डी, तो सी ए सी मतलब ये तो गलत हो गया, सी ए ई यहाँ पर ये भी गलत हो गया, तो ऑप्शन नंबर चार है वो करेक्ट हो जाएगा। सबसे पहले परियोजना का चुनाव करते हैं, उसके बाद रूपरेखा का निर्माण करते हैं, फिर परियोजना का क्रियान्वयन करते हैं, उसके बाद मूल्यांकन करते हैं और लास्ट में लेखा जोखा या फिर रिपोर्ट तैयार करना, मतलब मूल्यांकन करना, ये सबसे लास्ट में होता है। और गड़बड़ सबसे ज़्यादा यहीं पर होती है कि बच्चे हैं वो मूल्यांकन को सबसे बाद में करते हैं और लेखा जोखा वो पहले कर देते हैं। आपको ध्यान में रखना है, मूल्यांकन के बाद है वो लेखा जोखा, मतलब पहले कॉपी चेक की जाती है, उसके बाद ही प्रगति पत्र वो बच्चों को दिया जाता है। इस प्रकार आप समझ सकते हैं ताकि आपको रटना ना पड़े, हर चीज़ रटेंगे तो भूल जाएंगे फिर। तो आप प्रगति पत्रों से याद कर लेंगे। परियोजना विधि में सबसे पहले एग्जाम ली जाती है, कॉपियाँ चेक की जाती हैं, उसके बाद मतलब मूल्यांकन किया जाता है और लास्ट में बच्चों को प्रगति पत्र देते हैं, सब कुछ लेखा जोखा उसके बाद में किया जाता है। तो लेखा जोखा बाद में और मूल्यांकन पहले। ऑप्शन नंबर चार वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर, एक सौ इकतालीस नंबर। सकमैन का परीक्षा मॉडल है, सचमैन भी लिखा है दोस्तों कई कई जगह, सकमैन सचमैन, तो इसका परीक्षा मॉडल है निगमनात्मक, आगमनात्मक एवं निगमनात्मक, आगमनात्मक और उक्त कोई नहीं। तो दोस्तों यहाँ पर हो जाएगा सचमैन का जो परीक्षा मॉडल है वो है आगमनात्मक मॉडल। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर करेक्ट है। फिर है अगला प्रश्न, विज्ञान को सीखना विज्ञान को करना है, विज्ञान सीखने का कोई और तरीका नहीं है, यह कथन किसका है? S Chandrasekhar, D S Kothari, U R Rao और जयंत नार्लिकर। तो दोस्तों अच्छी परिभाषा है कि विज्ञान को सीखना विज्ञान को करना है, विज्ञान सीखने का कोई और तरीका नहीं है। यह परिभाषा वो किसकी है? तो दोस्तों ये है डी एस कोठारी की। ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। ऑप्शन नंबर तीन डी एस कठारी, कोठारी की ये परिभाषा है कि विज्ञान को सीखना विज्ञान को करना है, विज्ञान सीखने का कोई और दूसरा तरीका नहीं है। फिर चलते हैं अगले प्रश्न पर। निम्नलिखित में से कौन सी विज्ञान की एक पाठ्य सहगामी गतिविधि नहीं है? विज्ञान प्रयोगशाला, विज्ञान मेला, विज्ञान क्लब और विज्ञान प्रदर्शनी। तो दोस्तों ये भी शानदार प्रश्न है। तो आप सबको पता होगा कि एक पाठ्य सहगामी गतिविधि यहाँ पर पूछी है, पाठ्य सहगामी गतिविधि नहीं है। तो विज्ञान प्रयोगशाला दोस्तों पाठ्य सहगामी नहीं होती है, विज्ञान प्रदर्शनी भी होती है, विज्ञान मेला होता है, विज्ञान क्लब होता है, लेकिन विज्ञान प्रयोगशाला पाठ्य सहगामी गतिविधि नहीं होती है। ऑप्शन एक यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फिर आता है अगला प्रश्न, किस समूह की वस्तुएं परस्पर संबंधित हैं? विरामगढ़ी, लोलक, परखनली होल्डर, ताराजाली, त्रिपाद स्टैंड बर्नर, परखनली स्टैंड, गैल्वेनोमीटर, मापक सिलेंडर, कवथनली, निकास नली और आवर्धक लेंस। तो दोस्तों ये भी शानदार प्रश्न है। यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो ताराजाली, त्रिपाद स्टैंड और बर्नर, ये सब एक ही चीज़ें हैं, परस्पर संबंधित हैं। ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फिर चलते हैं अगले प्रश्न पर, 145 नंबर।
यदि प्रयोगशाला में कार्य करते समय ज्वलनशील तरल से भरे पात्र को गर्म करते समय उसमें आग लग जाती है तो आपका पहला काम होगा मदद के लिए चिल्लाएँ, जलते तरल पर पानी डालें, गैस बर्नर को बुझा दें और उस स्थान से भाग जाएँ। तो दोस्तों बहुत ही शानदार प्रश्न है और कॉमन सेंस का प्रश्न है कि आपको क्या करना चाहिए। तो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों सबसे पहले कि मदद के लिए चिल्लाएँ। दोस्तों ये काम तो करना ही है, लेकिन उसके साथ सबसे पहला काम है वो क्या होगा, जलते तरल पर पानी डालें। ये तो बिल्कुल नहीं करें क्योंकि आप सबको पता है कि पानी डालने पर और ज़्यादा आग फैलेगी। उस स्थान से भाग जाएँ। तो दोस्तों ये काम भी बिल्कुल नहीं करना है, भागना तो कायरता का ही एक निशानी है, तो भागना नहीं है। क्या करना है, गैस बर्नर को बुझा दें। गैस बर्नर को बुझाना है आपको सबसे पहले, उसके बाद चिल्लाना है, लेकिन सबसे पहला काम है गैस बर्नर को बुझाना। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर चार है वो करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर यहाँ पर करेक्ट है। फिर चलते हैं अगले प्रश्न पर, एक सौ छियालीस नंबर, स्कूल साइंस त्रिमासिक पत्रिका का प्रकाशन किस संस्था द्वारा किया जाता है? राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद या फिर एन सी ई आर टी इसका नाम है। दोस्तों आप ये नाम भी ध्यान रख लेना, हो सकता है आपकी मतलब एग्जाम में फुल फॉर्म में वो पूछ ली जाए। एन सी ई आर टी ऊपर देख सकते हैं, इनका इंग्लिश नाम भी है, एन सी ई आर टी का नाम हो जाएगा राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद या फिर national council of educational research and training. फिर है राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद N C T national council of teacher education. फिर है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सी बी एस ई और एक है विज्ञान एवं पर्यावरण केंद्र। तो स्कूल साइंस त्रिमासिक पत्रिका का प्रकाशन वो किस संस्था के द्वारा किया जाता है? तो यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों एन सी ई आर टी, राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, ऑप्शन नंबर एक है करेक्ट हो जाएगा। फिर चलते हैं अगले प्रश्न पर। निम्नलिखित में से निश्चित उत्तर प्रकार का प्रश्न है। विद्युत रोधी क्या होता है? पौधों की वृद्धि के लिए सूर्य का प्रकाश आवश्यक है, क्या यह कथन सही है? कॉपर और आयरन में क्या अंतर है? प्रबल अम्ल का एक उदाहरण दें। तो दोस्तों यहाँ पर क्या है कि निम्नलिखित में से निश्चित उत्तर प्रकार का कौन सा प्रश्न है? तो विद्युत रोधी क्या होता है? तो दोस्तों ये तो कोई निश्चित उत्तर नहीं होगा इसका, तो मतलब हम बात पतले तरीके से या फिर सर्जनात्मकता गुण इसमें पाया जाता है, तो ये तो नहीं होगा। यहाँ पर हो जाएगा पौधों की वृद्धि के लिए सूर्य का प्रकाश आवश्यक है, क्या यह कथन सही है? तो आपको यहाँ पर हाँ या ना में उत्तर देना है, या तो हाँ कहोगे या फिर ना कहोगे, तो यहाँ पर निश्चित उत्तर है। तो ऑप्शन नंबर दो है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। फिर बात करते हैं 148 नंबर के क्वेश्चन की। प्रश्न पत्र निर्माण के कुछ चरण हैं। तो दोस्तों ये प्रश्न पत्र निर्माण या ब्लूप्रिंट वाला टॉपिक है वो रीट में नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ध्यान में रखना है क्योंकि हो सकता है कि इसके ऊपर भी प्रश्न वो आ जाए। तो प्रश्न पत्र निर्माण के कुछ चरण नीचे दे रखे हैं। ब्लूप्रिंट तैयार करना, उद्देश्यों का अंक बार, अंक तालिका तैयार करना, मूल्यांकन और प्रश्न निर्माण। इन चरणों का सही क्रम वो क्या है तो नीचे ऑप्शन दे रखे हैं, आपको मैं पाँच सेकंड का टाइम देता हूँ, आप वीडियो को प्यूज करके भी सोच सकते हैं कि कौन सा उत्तर है वो यहाँ पर होना चाहिए।
तो दोस्तों सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले करेंगे उद्देश्यों का अंक बार। तो सबसे पहले करेंगे सी वाला काम, मतलब सी जिसमें एक नंबर पर है वो खतरनाक, वो सही होगा ऑप्शन। तो तीन नंबर तो बिल्कुल नहीं होगा, एक नंबर हो सकता है, दो नंबर हो सकता है, चार नंबर हो सकता है। सबसे पहले उद्देश्यों का अंक बार देंगे, उसके बाद ब्लू प्रिंट है वो तैयार करते हैं। ब्लू प्रिंट तैयार करना, तो ए होगा, सी के बाद ए होगा, तो दो नंबर भी नहीं होगा, चार नंबर भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए का वो करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। सबसे पहले उद्देश्यों का अंक बार, उसके बाद ब्लू प्रिंट है वो तैयार करते हैं, उसके बाद प्रश्न का निर्माण करते हैं, फिर अंक तालिका तैयार करते हैं और लास्ट में होता है मूल्यांकन। तो ऑप्शन नंबर एक है वो यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। फिर आता है आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, किस प्रकार के प्रश्न बालकों में समीक्षात्मक सोच को विकसित नहीं कर सकते? खुले प्रश्न, बंद प्रश्न, व्यभिचारी प्रश्न और खोजपूर्ण प्रश्न। तो दोस्तों समीक्षात्मक सोच कह दो या फिर खोजपूर्ण प्रश्न कह दो, एक ही चीज़ है। तो समीक्षात्मक सोच को विकसित नहीं कर सकते कौन से प्रश्न होते हैं? बंद प्रश्न। ये भी दोस्तों घुमा फिरा के प्रश्न पूछा गया है, लेकिन ऐसा प्रश्न हम पहले कर चुके हैं कि सृजनात्मक सोच को कौन सा प्रश्न है वो विकसित करते हैं, खुले प्रश्न, बंद प्रश्न, ऐसा ही कुछ प्रश्न वो पहले आ चुका है। तो यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, बंद प्रश्न वो नहीं करते हैं दोस्तों समीक्षात्मक सोच को विकसित। ऑप्शन तीन इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। फिर चलते हैं आज के लास्ट प्रश्न 150, निम्नलिखित में से कौन आदर्श मूल्यांकन का मानदंड नहीं है? विश्वसनीयता, विषयानुकूलता, संभाव्यता, वस्तुनिष्ठता। तो दोस्तों कौन सा आदर्श मूल्यांकन का मानदंड नहीं है? तो यहाँ पर हो जाएगा संभाव्यता। ऑप्शन नंबर तीन है वो राइट हो जाएगा दोस्तों। ये संभाव्यता कोई मानदंड नहीं होता है। तो ये थे दोस्तों आज के बीस प्रश्न। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो है वो पसंद आया होगा। और प्रश्न वास्तव में कुछ प्रश्न नए थे, कुछ प्रश्न रिपीटेड थे। आप समझ सकते हैं कि लगभग हर पेपर में साठ परसेंट रेशियो, चाहे आप साइकोलॉजी की बात करो चाहे आप शिक्षण विधियों की बात करो, लगभग पचास से साठ परसेंट प्रश्न है वो पिछले सालों में आए हुए ही आते हैं। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है, कुछ भी मान लीजिए, चाहे आप इस चैनल से पढ़ें, चाहे आपके पास कोई बुक है तो वहाँ से पढ़ें, लेकिन लास्ट पाँच चार सालों में जो प्रश्न आए हैं वो आपको ज़रूर देखना है और आपको आपके स्तर के प्रश्न करने हैं। आपको मतलब सबसे पहले साइकोलॉजी में आप करो तो विभिन्न राज्यों की जो टेट की एग्जाम होती है उनके प्रश्न आपको ज़्यादा करने हैं बजाय सी टेट या आरपीएससी के। सबसे पहले काम आपका इतना ही है कि जो भी टेट की एग्जाम, जो भी टेट की एग्जाम में जो क्वेश्चन आए हुए हैं साइकोलॉजी के, वो आप ज़रूर करें। उसके बाद आपके पास अगर टाइम है तो आप आरपीएससी वाले प्रश्न करें या फिर अदर कोई और एग्जाम जैसे सी टेट में आए हुए प्रश्न करें, लेकिन सबसे पहले आपको टेट की एग्जाम के प्रश्न करने हैं क्योंकि लगभग टेट वाले प्रश्न वो शानदार होते हैं और वही एग्जाम में आते हैं। सी टेट का लेवल कुछ अलग होता है, लेकिन मैं ये नहीं कहता कि उनको आपको नहीं करना है। अगर आपके पास टाइम है, आपके पास बुक है तो सी टेट वाले आप ज़रूर करें, आपका नॉलेज है वो बढ़ेगा ही, कम नहीं होगा। लेकिन सबसे पहले आपको ये प्रश्न करने हैं, उसके बाद उनका नंबर आता है। तो ये थे दोस्तों आज के बीस प्रश्न SCIENCE के। अब हम एक सामाजिक विज्ञान का इसमें एक पेपर और रह गया है, वो हम कल करेंगे। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया। वीडियो को आप लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। तो चलो दोस्तों मिलते हैं जल्दी दूसरे वीडियो में। Thank you, जय हिंद, जय भारत।